Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं वेस्टर्न फिलोसॉफी के अंदर एक लेट ट्वेंटियथ सेंचुरी मूवमेंट को, जिसका नाम है Postmodernism, जिसे हम पोस्ट मॉडर्निटी भी कहते हैं। Postmodernism term को फर्स्ट टाइम यूज़ किया यान फ्रैंकोस लिटार्ड ने in his publication the Postmodern Condition. उन्होंने इस टर्म को फर्स्ट टाइम यूज़ किया 1979 के अंदर। यान फ्रैंकोस लिटार्ड ने इस टर्म को फर्स्ट टाइम यूज़ किया। Postmodernism एक्चुअल में क्या है? ये एक रिएक्शन था against the intellectual assumptions and values of modern period. Western philosophy के अंदर, हिस्ट्री के अंदर ये एक रिएक्शन के तौर पर सामने आया। जो भी मॉडर्न वैल्यूज़ थे, बिलीफ्स थे, जो भी उनकी इंटेलेक्चुअल अजम्पशंस थे, उनके ख़िलाफ़ ये एक स्ट्रेट फॉरवर्ड डिनायल था मॉडर्न वैल्यूज़ का। जो भी उनके बिलीफ्स थे, वैल्यूज़ थे, उनका एक स्ट्रेट फॉरवर्ड डिनायल था Postmodernism. कैसे डिनायल था, कैसे रिएक्शन था, इसको हम समझने की कोशिश करेंगे इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स के साथ। कैरेक्टरिस्टिक्स को पढ़ेंगे, इसके साथ हमें समझ आएगी कि कैसे ये रिएक्शन था, Postmodernism रिएक्शन था मॉडर्न एज के ख़िलाफ़। अब इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या हैं? कैरेक्टरिस्टिक्स में नंबर वन पर है objective natural reality. Postmodernism इस चीज़ को टोटली डिनाई करता है। Postmodernism का मा-, मानना है कि कोई भी चीज़ एब्सोल्यूट ट्रूथ नहीं है, ऑब्जेक्टिव नेचुरल रियलिटी की एग्जिस्टेंस नहीं है, ये सिर्फ कॉन्सेप्चुअल कंस्ट्रक्ट्स हैं या साइंटिफिक प्रैक्टिसेस हैं, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। कोई भी चीज़ एब्सोल्यूट ट्रूथ नहीं हो सकती। फॉर एग्जाम्पल, एक इंसान है जो किसी के लिए पॉजिटिव है और किसी के लिए नेगेटिव, किसी को वो अच्छा लगता है और किसी को बुरा, तो हम ये नहीं कहेंगे कि वो बुरा है या अच्छा है। हर इंसान उसके बारे में अपनी थिंकिंग, अपनी प्रैक्टिसेस, अपने कॉन्सेप्ट्स की बेसिस पर बनाएगा। किसको इंसान उसको समझने में उसकी जो इमोशंस हैं, उसकी कोई मेंटल इलनेस है, कुछ भी वो रोल प्ले कर सकता है, और कोई इंसान पॉजिटिव है तो उसको वो पॉजिटिव लग सकता है। तो हम इस चीज़ को नहीं कह सकते कि ये एब्सोल्यूट ट्रूथ है या ऑब्जेक्टिव नेचुरल रियलिटी है। दुनिया में ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है। दुनिया के अंदर एब्सोल्यूट ट्रूथ कुछ भी नहीं है, कोई भी ऑब्जेक्टिव नेचुरल रियलिटी नहीं है। मतलब ये कि बारिश का मौसम हो सकता है कुछ लोगों के लिए खुशी का बायस हो और कुछ लोगों के लिए दुख का। अब एक इंसान बारिश के मौसम को अगर दुखी सम-, होकर समझ रहा है, that means उसके उस समझने के दरमियान कोई ऐसी चीज़ है जो इंटरप्ट कर रही है उसे, उसकी इमोशंस, वो गुस्से में है, परेशान है, तो वो सारी चीज़ें इंटरप्ट करेंगी उसे समझने में, और फिर वो बारिश के मौसम को उदास कंसीडर करेगा।
और कोई इंसान उसे अच्छा कंसीडर करेगा, पॉजिटिव जेस्चर कंसीडर करेगा, दैट मीन्स उसकी इमोशंस और उसके जो भी लाइफ है वो पॉजिटिव है, खुशी से भरी हुई है, तो वो चीज़ें इंटरप्ट करेंगी। तो हम किसी भी चीज़ को एब्सोल्यूट ट्रूथ कंसीडर नहीं कर सकते, क्योंकि सोसाइटी के अंदर ये सोशल कंस्ट्रक्ट्स हैं, कॉन्सेप्चुअल कंस्ट्रक्ट्स हैं, साइंटिफिक प्रैक्टिसेस हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। ये है Postmodernism का मानना। फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक है कि Postmodernism एब्सोल्यूट ट्रूथ को टोटली डिनाई करता है। Number two is reason and logic. Postmodernism इस चीज़ को भी डिनाई करता है। मतलब ये कि साइंस और टेक्नोलॉजी का ये मानना है कि रीज़न और लॉजिक के साथ जो इंसान है वो प्रोग्रेस कर सकता है। इंसान की प्रोग्रेस है साइंस के साथ, टेक्नोलॉजी के साथ, रीज़न के साथ, लॉजिक के साथ। Postmodernism इस चीज़ को टोटली डिनाई कर रहा है। Postmodernism का मानना है कि साइंस और टेक्नोलॉजी के आने से दुनिया में सिर्फ तबाही हो रही है और कुछ भी नहीं। मतलब ये जैसे हमने देखा वर्ल्ड वॉर्स, इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें। तो साइंस और टेक्नोलॉजी से इंसान की लाइफ में प्रोग्रेस नहीं आती बल्कि डिस्ट्रक्शन आती है, तबाही आती है। और रीज़न और लॉजिक को इंसान इस्तेमाल करता है दूसरे को ऑप्रेस करने के लिए, दबाने के लिए, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। हम रीज़न को और लॉजिक को इस्तेमाल करते हैं अपने आप को सही साबित करने के लिए और दूसरे को दबाने के लिए। और साइंस और टेक्नोलॉजी भी यही रोल प्ले कर रही है। सोसाइटी के अंदर ये, सोसाइटी का ये मानना है, ये मॉडर्न थिंकिंग थी ये कि रीज़न और लॉजिक ये जो हैं वो कुछ एब्सोल्यूट हैं, मतलब कुछ एब्सोल्यूट लॉज हैं जिनको हमें मानना चाहिए और उनके मुताबिक ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। जबकि Postmodernism इस चीज़ को टोटली डिनाई करता है कि रीज़न और लॉजिक जो है वो सिर्फ ऑपरेशन के काम आ सकती हैं और कुछ भी नहीं। साइंस और टेक्नोलॉजी जो है वो माशरे में पॉजिटिव नहीं बल्कि नेगेटिव रोल प्ले कर रही हैं। तो Postmodernism इस चीज़ को भी डिनाई कर रहा है कि रीज़न, लॉजिक, साइंस, टेक्नोलॉजी इनका पॉजिटिव रोल है माशरे में और ये इंसानी तरक्की के अंदर पॉजिटिव रोल प्ले करते हैं। तो ये सेकंड डिनायल है Postmodernism का। Third characteristic is human psychology. Postmodernism का मानना यह है कि ह्यूमन साइकोलॉजी जो है वो सोशली डिटर्मिन्ड है। It is completely socially determined. Modern belief ये था कि ह्यूमन साइकोलॉजी जो है वो बाय बर्थ है, कि इंसान की जो नेचर है, एटीट्यूड है, वो बाय बर्थ ही ऐसा होता है। जबकि Postmodernism इस चीज़ को डिनाई करती है। Postmodernism का मानना ये है कि ह्यूमन साइकोलॉजी जो है वो सोसाइटी डिटरमिन करती है, सोसाइटी उसके अंदर मेजर रोल प्ले करती है। साइकोलॉजी, इंसान की साइकोलॉजी सोसाइटी बनाती है। इंसान क्या सोच रहा है, क्या गलत है, क्या सही है, वो सोसाइटी उसे बताती है। बाय बर्थ कुछ भी नहीं है। साइकोलॉजी बाय बर्थ नहीं है बल्कि सोशली डिटरमिन्ड है, completely socially determined. Fourth characteristic is language.
Postmodernism का मानना ये है कि जो लैंग्वेज है वो सेल्फ कंटेन्ड है, सेल्फ रेफरेंशियल है। एक लैंग्वेज जो है, लैंग्वेज के अंदर जो वर्ड्स हैं वो एक इंसान के लिए कुछ मीनिंग क्रिएट कर सकते हैं और दूसरे इंसान के लिए कुछ। हम ये नहीं कह सकते कि एक वर्ड का मीनिंग जो है वो यूनिवर्सल है, सबके लिए सेम है, ऐसा नहीं है। एक सोसाइटी के अंदर लैंग्वेज और वर्ड्स का कोई मीनिंग हो सकता है और दूसरी सोसाइटी के अंदर कोई। लैंग्वेज सेल्फ कंटेन्ड है, एक वर्ड है, कोई इंसान उसको पॉजिटिवली समझ रहा है और कोई नेगेटिवली समझ रहा है, तो हम ये नहीं कह सकते कि लैंग्वेज जो है वो यूनिवर्सल है, बल्कि लैंग्वेज सेल्फ कंटेंट है, सेल्फ रेफरेंशियल है। हर सोसाइटी के अंदर, हर एरिया के अंदर उसका मीनिंग चेंज हो जाता है। इंसान एक जगह से दूसरी जगह जाता है तो उसको समझ में आता है कि जो चीज़ उस एरिया में से कुछ है और दूसरे एरिया में कुछ और है। वर्ड का मीनिंग कुछ और है और वर्ड मीनिंग जो है वो डिफरेंसेस और कंट्रास्ट की बेसिस पर बनाए जाते हैं। फॉर एग्जांपल, हम कहते हैं कि कैट बिल्ली को कहते हैं। क्यों बिल्ली को इसलिए कहते हैं क्योंकि कुत्ते को नहीं कहते हैं, दैट इज़ अ डॉग। तो हम डिफरेंसेस क्रिएट करते हैं जिससे हम समझते हैं वर्ड्स को, मीनिंग्स को। तो वही वर्ड्स और वही मीनिंग्स डिफरेंसेस और कंट्रास्ट की बेसिस पर किसी और एरिया में डिफरेंट हो सकते हैं, उनका मीनिंग डिफरेंट हो सकता है। तो ये है पोस्ट मॉडर्न बिलीव कि लैंग्वेज सेल्फ कंटेन्ड है, सेल्फ रेफरेंशियल है। Then fifth characteristic is relativism. Postmodernism के अंदर हमने शुरू में पढ़ा कि there is no absolute truth. ये है रिलेटिविज्म कि जो ट्रुथ्स हैं वो सोशल कंस्ट्रक्शंस हैं, वो डिपेंड करते हैं रेस पे, क्लास पे, जेंडर पे और पावर स्टेटस पे। क्या मतलब? मतलब ये कि एक इंसान की रियलिटी दूसरे से डिफरेंट हो सकती है। हम ये नहीं कह सकते कि ये एब्सोल्यूट रियलिटी है। अपर क्लास की रियलिटी लोअर क्लास से डिफरेंट होती है। इसी तरह से जो रेस है, जेंडर है, क्लास है, उसके अकॉर्डिंगली रियलिटी चेंज होती है। तो एब्सोल्यूट ट्रूथ को टोटली डिनाई कर रहा है Postmodernism. और हमारी लास्ट कैरेक्टरिस्टिक है स्केप्टिसिज्म। हमने पढ़ा कि जो Postmodernism है उसके अंदर ऑब्जेक्टिव नॉलेज जो है उसके बारे में बात की जाती है कि एक ऑब्जेक्टिव नॉलेज है जिसकी बेसिस पर हम प्रोग्रेस कर सकते हैं। Postmodernism कहता है कि ये इम्पॉसिबल है। Postmodernism को हम कहेंगे the theory of rejecting theories. जो भी नॉलेज है, जो भी थियोरीज हैं, उनको टोटली रिजेक्ट करता है Postmodernism.
कि हर चीज़ दुनिया में जो भी चीज़ है उसके पीछे एक क्वेश्चन है। मतलब ये कि Postmodernism जो है हर चीज़ को रिजेक्ट करते हुए एक क्वेश्चन रेज कर देता है और उस क्वेश्चन के पीछे रीज़न ये है कि आपकी रियलिटी और दूसरे पर्सन की रियलिटी डिफरेंट है, तो अपना नॉलेज दूसरे के ऊपर मत लगाएं, उसे मत बताएं कि ट्रुथ क्या है, रियलिटी क्या है। अपनी रियलिटी अपने तक रखें, क्योंकि दूसरे इंसान की रियलिटी आपसे डिफरेंट है, तो उस अपनी रियलिटी को उस पर थोपे मत। ये है Postmodernism. Postmodernism पास्ट के अंदर जितनी भी एजेस गुजरी हैं, उसमें जितनी भी थियरीज थी, जो भी कुछ था, उस सबको डिनाई करता है। Because postmodernism is the sense that past is restricting, smothering, blackmailing us. कि अगर हम पास्ट में रहेंगे तो हम ब्लैकमेल होते रहेंगे, हम खुद नहीं सोचेंगे, खुद नहीं समझेंगे, खुद नहीं देखेंगे कि क्या सही है और क्या गलत है हमारे मुताबिक। हम फिर उन एब्सोल्यूट ट्रुथ्स पर ही बैठे रहेंगे और अपनी ज़िंदगी को गुजारते रहेंगे। Postmodernism कहता है कि उठो और सवाल करो कि ऐसा नहीं ऐसा है। दुनिया को अपनी रियलिटी भी बताओ, सिर्फ एक ही ऑब्जेक्टिव रियलिटी पे मत ज़िंदगी गुजारो। ये है postmodernism. सो सिंपल वर्ड्स में हम ये कहेंगे कि Postmodernism कहता है कि there is no absolute truth, there is no absolute knowledge, there is no logic or reason behind that, and logic and reason can not bring progress in human life. तो ये चार चीज़ें हैं जिनको डिनाई कर रहा है मेनली Postmodernism, क्योंकि उसका मानना है कि जो सब कुछ हमारी ज़िंदगी के अंदर है ना, society, language, differences, concepts, objects, everything is a social construct. हमारी लाइफ के अंदर जो कुछ भी है वो एक सोशल कंस्ट्रक्ट है, वो एब्सोल्यूट ट्रूथ नहीं है, ऑब्जेक्टिव रियलिटी नहीं है। ये है Postmodernism कि जो भी कुछ हमारे इर्द गिर्द है वो एक सोशल कंस्ट्रक्ट है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। तो ये है Postmodernism. उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।